Chandigarh PGT teacher vacancy 2023। Yes my dear students, JBT के बाद चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से एक और तोहफा है आपके लिए। चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन लेके आया एजुकेशन डिपार्टमेंट आपके लिए पीजीटी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जो स्कूल कैडर का जो लेक्चरर की जो पोस्ट है वो लेके आया है। और ये टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसीज है ये 98 पोस्ट है और अलग अलग सब्जेक्ट की है। कौन कौन से सब्जेक्ट की है आप अपना सब्जेक्ट देख के जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो my dear students, biology की टोटल वैकेंसीज है 5, केमिस्ट्री की 6 है, इकोनॉमिक्स की 2 है, इंग्लिश की 23 है, ज्योग्राफी की 3 है, हिंदी की 10 है, हिस्ट्री की 4 है, होम साइंस की 3 है, मैथमेटिक्स की 4 है, म्यूजिक वोकल की 2 है, फिजिकल एजुकेशन की 6 है, फिजिक्स की 7 है, पॉलिटिकल साइंस की 9 है, पंजाबी की 7 है, संस्कृत की है और सोशियोलॉजी की 5 है। टोटल 98 वैकेंसीज है। साथ साथ में किस किस कैटेगरी में कितनी कितनी वैकेंसीज है ये यहाँ इस डिटेल में जो है पीडीएफ में दे रखा है, तो आपके साथ मैं टेलीग्राम में भी शेयर कर रहा हूं। तो my dear students, अगर हम बात करें कि इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, ये जो वैकेंसीज निकली हैं Chandigarh PGT लेक्चरर वैकेंसीज जो है ये आज ही निकली हैं। 17/10 को जो एडवर्टाइजमेंट जो है चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की वेबसाइट पे आई है और इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगी ये 25/10 मतलब 25 अक्टूबर से स्टार्ट होगी। अभी स्टार्ट नहीं होगी, आपने जाके आज ही नहीं ढूंढने लग जाना कि कहाँ ऑनलाइन अप्लाई करना है। ये 25/10 से स्टार्ट होगा और इसकी क्लोजिंग डेट जो है वो 16/11 है। 16 जो नवंबर है इसकी ऑनलाइन अप्लाई करने की लास्ट डेट है और फीस भरने की जो लास्ट डेट है वो है 20 नवंबर। तो अब बात करते हैं कि ये जो एडवर्टाइजमेंट निकली है इसकी जो है Chandigarh PGT teachers vacancy eligibility क्या है। हाँ जी, ये जो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर मतलब स्कूल लेक्चरर की जो पोस्टें हैं इसमें जो है क्या जो है एलिजिबिलिटी रहेगी। My dear students, इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन जिस सब्जेक्ट में, मान लो आपने इंग्लिश में अप्लाई करना है तो इंग्लिश सब्जेक्ट में आपकी जो रेलेवेंट सब्जेक्ट में आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएशन के जो है वो 50% मार्क्स के साथ होनी चाहिए। साथ में नंबर 2 बैचलर डिग्री मतलब BEd bachelor degree in education, bachelor of education मतलब इन्होंने बीएड डिग्री भी मांगी है 45% के साथ। मतलब दो चीजें होनी चाहिए आपके पास on the at the last date of application, मतलब उससे पहले पहले एक तो आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की और साथ में आपके पास क्या होना चाहिए, बीएड डिग्री होनी चाहिए। साथ में इन्होंने कंप्यूटर का सर्टिफिकेट मांगा है जो एक 80 आवर्स वाला, लेकिन ये चाहिए आपको at the time of issuing of appointment letter. मतलब अगर आपके पास ये कंप्यूटर सर्टिफिकेट अभी नहीं है 80 घंटे वाला, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। ये आप बाद में भी जो है कि किसी कोचिंग सेंटर में जाके, कंप्यूटर सेंटर में जाके हफ्ता 10 दिन की कोचिंग लेके 80 घंटे का कंप्यूटर सर्टिफिकेट जो है वो अपॉइंटमेंट से पहले पहले कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस चीज की किसी को टेंशन नहीं लेनी है। जो फिजिकल एजुकेशन वाले बच्चे हैं उन्होंने अगर फिजिकल एजुकेशन की जो पोस्ट है उसमें MA in physical education and BEd चाहिए, या इन दोनों में से ये दोनों होनी चाहिए, या फिर आपके पास मास्टर इन फिजिकल एजुकेशन मतलब आपने एमपीएड की डिग्री की हुई है। तो इस पेज का भी आप स्क्रीनशॉट लेके अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। अगर हम बात करें तो ऑलरेडी हमारे पास जेबीटी के जो है 3 बैचेस चल रहे हैं। तो एक तो बैच इवन कंप्लीट होने वाला है, अभी एक बैच हमने अभी पिछले कल ही स्टार्ट किया है। तो जो बच्चे अभी पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और कोचिंग लेना चाहते हैं, मैं आपको फिर बताना चाहता हूं कि अभी जल्दी ही टीजीटी की पोस्टें भी आने वाली हैं। आप लेट मत करिए क्योंकि फिर टाइम नहीं बचता है प्रिपरेशन के लिए। तो ये डेली 3.5 घंटे की क्लास होती है, क्योंकि इसमें बहुत से लोग ऐसे हैं, स्टूडेंट ऐसे हैं जो स्कूल्स में पढ़ाते हैं या लेडीज हैं जिनके जो है वो बच्चे हैं स्कूल से आ जाते हैं, उसके बाद वो क्लासेस लगा सकती हैं। 3 महीने की कोचिंग रहेगी, सारे प्रिंटेड स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा, बेस्ट रिजल्ट्स हैं। 18 अक्टूबर से आप ज्वाइन कर सकते हो, मतलब कल से आके आप जो है ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। 3:30 से 7 इसके टाइमिंग रहेंगे। ये ब्राइट अकेडमी सेक्टर 15 है, चंडीगढ़ में मिलेगी और हमारा नंबर है 9988442200। व्हाट्सएप नंबर भी यही है, कॉलिंग नंबर भी यही है। आने से पहले जो है अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं तो इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। और जो ब्राइट अकेडमी है चंडीगढ़ में सेक्टर 15A मध्य मार्ग पे नियर पेट्रोल पंप के पास है। अब आगे हम बात करें कि इसका एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहेगा। तो my dear students, इसमें दो पार्ट हैं, part A and part B. देखिए, एक जो जेबीटी में तो कॉमन सिलेबस होता है, लेकिन जेबीटी वाला सारा सिलेबस पार्ट ए में आता है। इसमें क्या है, 150 मार्क्स का मतलब पार्ट ए और पार्ट बी के दो पेपर हैं, ठीक है जी। 40% नंबर जो आपको लेने हैं क्वालिफाई करने के लिए हर में, तो तभी आप मेरिट में कंसीडर किए जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 आएंगे, टोटल मार्क्स 150 है और आपका जो है पार्ट ए के लिए 50 मिनट का टाइम मिलेगा और पार्ट बी के लिए 100 मिनट का टाइम मिलेगा। अब पार्ट ए का जो सिलेबस है इसमें क्या आएगा, जो आपका सब्जेक्ट नहीं है कॉमन पेपर है, इसमें आएगा जीके आएगा, जीके सारा इंडिया का जनरल अवेयरनेस आएगा, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी कुछ भी आ सकता है, करंट अफेयर भी आ सकते हैं, और साथ में रीजनिंग आएगी 12 नंबर की। इन कंप्यूटर और teaching aptitude and pedagogy 12 number की आएगा, arithmetic and numerical ability 12 number की आएगी, और इंग्लिश, हिंदी, पंजाबी तीनों को मिला के 14 नंबर, मतलब 14 मार्क्स से इंग्लिश 5 नंबर की, हिंदी 5 नंबर की और पंजाबी 4 नंबर की। बहुत से बच्चों को ऐसा लगेगा सर हम हरियाणा से, हमने तो पंजाबी नहीं पढ़ी, तो बेटा ये 4 नंबर आपको छोड़ने पड़ेंगे, आप बाकी जो है तैयारी कर सकते हैं। मतलब 150 में से आपके जो है 146 मार्क्स से अच्छे से तैयारी कर लो तो आप पेपर पास कर सकते हैं। और जो 100 मार्क्स का जो पेपर है that is subject specific, मतलब जिस पोस्ट ग्रेजुएशन सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन की है या पोस्ट ग्रेजुएशन की है उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे और उनका डिफिकल्टी लेवल जो है पोस्ट ग्रेजुएशन का रहेगा। मतलब जो बच्चे यूजीसी लेवल की तैयारी करते हैं उनके लिए पेपर क्लियर करना बहुत आसान है। तो इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है 0.25 मार्क्स की, और रेलेवेंट सब्जेक्ट मतलब डिफिकल्टी लेवल जो है वो क्वालिफाइंग का होगा। तो अब जो है ये दो पेपर हो गए, 50 नंबर का और 100 नंबर का। तो ब्राइट अकेडमी आपको ये 50 नंबर वाले पेपर की जो है तैयारी करवाएगी, क्योंकि सब्जेक्ट जो है हर बच्चे का अलग अलग होता है। सब्जेक्ट की बच्चे आपने जो है पिछले 7 साल में +1 +2 आपने ग्रेजुएशन में, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन में सेम सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है, 7 साल से आप सेम सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो सब्जेक्ट में तो आपकी मास्टरी होती है, लेकिन ये जो जनरल सब्जेक्ट एप्टीट्यूड का पेपर होता है इसमें आपको डिफिकल्टी आती है। यही अल्टीमेटली जो मेरिट डिसाइड करता है। तो आपने इसके लिए कोई भी चांस लेना है तो आप कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। और जो है इसकी जो है फी है, मतलब जो ऑनलाइन अप्लाई करने की फी है 1000 रुपीज बाकी सभी कैटेगरी के लिए, और 500 है SC category के लिए। और एज लिमिट जो है वो 21 to 37 है एज ऑन 1/1/2023। मतलब ये जो एज लिमिट है ये 1/1/2023 को मांगी है और जो आपकी एलिजिबिलिटी है, क्वालिफिकेशन है, वो लास्ट डेट से पहले होनी चाहिए। अब आगे आगे कि इसका कोई घर बैठे भी तैयारी कर सकते हैं, तो my dear students आपके लिए जो है वो PGT Chandigarh PGT teachers coaching जो है वो ऑनलाइन मिल जाएगी आपको, जिसमें सारा वीडियो कोर्स होगा, सारा सिलेबस होगा 50 मार्क्स वाला, जिसमें क्या क्या होगा, मैथ होगा, रीजनिंग होगी, जीके होगा, इंग्लिश होगा, पंजाबी होगा, कंप्यूटर होगा, टीचिंग एप्टीट्यूड होगा, हिंदी होगा, करंट अफेयर होंगे। सारे पीडीएफ नोट्स जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियोस जो है आप जो है वो जितनी मर्जी बार देख सकते हैं, उसमें कोई लिमिट नहीं है। वीडियो कोर्स लेने से पहले आप वहां पर जाके डेमो वीडियोस देख के क्वालिटी चेक कर सकते हैं। 7500 इस कोर्स की फी है और एक साल इसकी वैलिडिटी रहेगी। एप्लीकेशन का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। इस वीडियो कोर्स को लेने से पहले आपको आपके मन में कोई भी डाउट है तो हमारा जो कॉलिंग नंबर है या व्हाट्सएप नंबर है 9988442200 पे कॉल कर सकते हैं। और मैं आपको फिर बता रहा हूं, जो टीजीटी वाले बच्चे हैं, चंडीगढ़ टीजीटी टीचर वैकेंसी, ये बच्चे भी बिल्कुल तैयार हो जाएं। और अगर नोट्स लेना चाहते हैं तो आपको नोट्स मिल जाएंगे, सारा फुल स्टडी मटेरियल 50 मार्क्स वाले पेपर का मिल जाएगा आपको, सारे नोट्स मिल जाएंगे, बेस्ट क्वालिटी नोट्स होंगे। 3000 इसके प्राइस है और ये ब्राइट अकेडमी चंडीगढ़ में आपको मध्य मार्ग पे मिल जाएंगे पेट्रोल पंप के साथ। आप बाई स्पीड पोस्ट भी मंगवा सकते हैं या आके आके देख के भी खरीद सकते हैं। तो ये सारे नोट्स अगर आपने लेना चाहते हैं, स्पीड पोस्ट से मंगवाना चाहते हैं, तो आप ये नंबर पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं 9988442200। तो अब जो है जेबीटी निकल गया, पीजीटी निकल गया, अब बारी रहेगी आपकी टीजीटी टीचर्स की। तो अच्छे से तैयारी करो क्योंकि चंडीगढ़ में 5-6 साल में एक बार पोस्टें निकलती हैं, तो कोई भी चांस नहीं लेना है। आपने बिल्कुल अच्छे से तैयारी करनी है, नेक्स्ट लेवल की तैयारी करनी है, अच्छे से मेहनत करनी है और पेपर पास करना है। आपको मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मिलते हैं जो बच्चे कोचिंग लेना चाहते हैं नए बैच में 18 अक्टूबर को आप 3:30 से 7 जो है Chandigarh PGT teacher vacancy coaching आप ज्वाइन कीजिए। Thank you very much.